हेलो बच्चों, तो आज जो है आपके लिए टॉपिक है कौन सा? Tissue of human body. Tissue of human body का ये है कौन सा? Part four. Part one two three में हम लोगों ने देखा इंट्रोडक्शन ऑफ टिश्यू सिस्टम, उसके बाद एपिथेलियल टिश्यू सिस्टम, उनका Classification, और इस पार्ट में हम लोग देखेंगे कंप्लीट siyoji utak के बारे में, मतलब next type of tissue that is what? Connective tissue. Okay, तो connective tissue के बारे में हम लोग देखते जाएंगे, ध्यान से समझना, इसी में कोशिश करेंगे कि पूरा connective tissue खत्म कर दें। ओके ओके तो भाई क्या होता है connective tissue और क्या होते हैं इसके काम, क्यों होती है शरीर को इसकी ज़रूरत, क्योंकि बिना ज़रूरत के इस शरीर में कुछ भी नहीं दिया। जो कुछ भी है, जो चीज़ें हैं, उनका अपना एक मतलब है, उसी मतलब को समझने का नाम है biology. ठीक, ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी। ठीक, उनका क्या काम है, क्यों दिया हुआ है। तो भाई connective tissue या siyoji utak, नाम से ही पता चलता है संयोजन का काम करता है, एक दूसरे को जोड़ता है। connective tissue मतलब कनेक्शन, कनेक्शन बनाता है किसके किसके बीच में, हमारी बॉडी में हर चीज, एक सेल को दूसरी सेल के बीच में, एक टिश्यू को दूसरे टिश्यू के बीच में, टिश्यू को ऑर्गन से, ऑर्गन को टिश्यू से, बोन को बोन से, बोन को मसल से, ठीक, हर चीज को कनेक्ट करने का। प्लस बॉडी के अंदर कुछ भी किसी भी तरह का कोई न्यूट्रिशन देना है, मीन्स ट्रांसपोर्ट करने का, चाहे न्यूट्रिशन देना हो या वेस्ट वेस्ट मटेरियल लेना हो, इन सब में भाई जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, जो कनेक्टिविटी है, एक्सक्यूज मी, जो कनेक्टिविटी है, इन सब चीज़ों के लिए जिम्मेदार होता है कौन? connective tissue. ठीक, तो प्रोवाइड क्या करता है? बॉडी स्ट्रक्चर भी प्रोवाइड करता है, प्रोटेक्शन भी देता है, ऑक्सीजन भी देता है, लेके जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड लेके आता है, नाइट्रोजनस वेस्ट लेके आते हैं, एक्सक्रीट करवाने में हेल्प करते हैं। ठीक, किसी तरह की कोई बीमारी हो गई है उससे लड़ने का काम भी करते हैं, डिफेंस मैकेनिज्म। ठीक, कहने का मतलब आपके शरीर को फिट फाट, चाहे आपका शरीर का कोई फिगर हो, बीस फिगर हो किसी का, या किसी का बॉडी स्केलेटल सिस्टम हो, कुछ भी, सब कुछ डिपेंड करता है आपके connective tissue पे। ठीक, तो इसी पे आते हैं हम लोग। जस्ट सेकंड पॉइंटर उठा लेता हूं मैं, एक एक पॉइंट आराम से सुनते चलो, सारी पिक्चर्स यहीं क्लियर हो जाएगी। और जो इसमें लिखा हुआ है, जो कुछ भी लिखा हुआ है वही है आपके लिए नोट्स। नोट्स की डिमांड करते हो ना, वही नोट्स है। कॉपी किताब लेके नोट्स बनाने लगना। कोई भी पॉइंट किसी भी तरह का, चाहे आप कंपटीशन देने जा रहे हो, चाहे आप अपना एग्जाम देने जा रहे हो, कहीं पे भी कोई भी पॉइंट, क्यों? क्योंकि सारे पॉइंट कवर करना जरूरी है, क्योंकि आपके उसमें मल्टीपल चॉइस है।
मल्टीपल चॉइस के लिए अगर हमने कोई भी बारीक से बारीक पॉइंट छोड़ दिया, बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स भी हमने लिए जो आपकी बुक्स में नहीं दिए हुए हैं। क्यों? क्योंकि जब एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बनता है तो जो आपका एग्जामिनर है अब वो इंटरनेट से बनाता है पेपर, या आपकी बुक से बनाता है, या किस राइटर की बुक से बनाता है, ये हमको नहीं पता। जरूरी थोड़ी आप जो बुक पढ़ रहे हो उसमें सारा कंटेंट दिया हो, आप चार राइटर की बुक देखो अलग अलग कंटेंट मिलेगा, किसी में ज़्यादा किसी में कम हो सकता है, एग्जामिनर कोई दूसरा ले ले, तो हमको तो सारी चीज़ें ध्यान में रखनी ना। ठीक, तो connective tissue सबसे ज़्यादा बॉडी में अबंडेंट, सबसे ज़्यादा वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड और सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाने वाला टिश्यू है, जिसको क्या बोलते हैं, connective tissue. ठीक, इसी के बारे में हमको बात करनी है। दूसरा, जब हमने एपिथेलियम टिश्यू बात की थी, उसकी ओरिजिन की बात की थी, तो हमने ये बात की थी कि जब एम्ब्रियोनिक स्टेज में, भाई ओरिजिन कहाँ से होती है, एम्ब्रियोनिक स्टेज में, तो एपिथेलियल टिश्यू क्या है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म, ट्रिप्लोब्लास्टिक, अकेला एक टिश्यू एपिथेलियम था। जो आपका connective tissue है ये मेसोडर्म से मिलकर बना होता है। किससे? मेसोडर्म। ये कैसे? Mesoderm of embryo, embryonic stage में जो मेसोडर्म था उससे मिलकर, उसी से उसकी जो वो मेसोडर्म की लेयर थी, जो भी हमारी बॉडी में connective tissue हो, चाहे बोन हो, चाहे कार्टिलेज हो, चाहे टेंडन हो, चाहे ब्लड हो, चाहे लिम्फ हो, ये सब कुछ बना है मेसोडर्म से। ये तो बात हो गई का है कि ओरिजिन की। अब connective tissue कब बोलेंगे, कब कोई चीज होगी connective tissue? connective tissue में बेसिकली तीन चीजें होती हैं। कौन सी? तीन कंपोनेंट। भाई अगर हम बात करें structural features of connective tissue या कंपोनेंट कि क्या क्या मिलकर बनता है, कब बोल सकते हैं, तो उसमें एक तो होता है मैट्रिक्स, जिसको क्या बोलते हैं, इंटरसेलुलर मीडियम। एक सेल से दूसरे सेल के बीच में मीडियम प्रेजेंट होता है। भाई ड्राई थोड़ी होगा, नहीं आपस में टकराते रहेंगे, कोई तो ऐसी चीज होगी, या बर्तन के साथ खनखनाते रहेंगे, है ना। एक झोले में चार चीजें रख लो, चार बर्तन रख लो और उछलते दौड़ते चले जाओ, कितनी आवाज होगी। लेकिन आपकी पूरी बॉडी में कितनी सारी सेल्स हैं, आप चाहे उछलो, चाहे कूदो, चाहे लड़ो, चाहे मरो, कुछ भी करो, कहीं से कोई आवाज आती है? नहीं आती। क्यों? क्योंकि इंटरसेलुलर मटेरियल एक सेल से दूसरे सेल के बीच में, एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन के बीच में अलग अलग फॉर्म में पड़ा हुआ रहता है। ठीक, फिर कनेक्ट मैट्रिक्स होता है, सेल्स होती हैं, टाइप ऑफ सेल्स होती हैं, कौन कौन से भी आगे देखेंगे, फाइबर्स होते हैं, है ना। तो connective tissue कब बोलेंगे? बेसिक ये तीन कंपोनेंट है, अलग अलग जगह जहां जहां जरूरत है वहां वहां पे मैंने लेआउट के माध्यम से समझाने की कोशिश की है। अगर समझ में आए तो ठीक, नहीं समझ में आए तो कोई बात नहीं, बुक से पढ़ लेना फिर, है ना। मैट्रिक्स का मतलब मैंने बताया इंटरसेलुलर, सेल्स अलग अलग तरह के सेल्स हैं, कौन कौन से सेल्स हैं, है ना, वो अभी हम आगे जब पढ़ेंगे तो देखेंगे। फाइबर्स कौन कौन से होते हैं, तो संयोजी ऊतक बोलते हैं हम जब मैट्रिक्स सेल्स और फाइबर्स एक जगह पे प्रेजेंट हो। अब मैट्रिक्स क्या है भाई? ये होता है ग्राउंड सब्सटेंस। क्या होता है? Ground substance, mainly made up of mucopolysaccharide, and substance of hyaluronic acid, इसका बना हुआ होता है। ये सेल से सेल के बीच में, टिश्यू से टिश्यू के बीच में मैट्रिक्स का काम करता है। मींस जो चिपचिपा पदार्थ होता है उसको बोलते हैं मैट्रिक्स। इन्हीं सब में न्यूट्रिशन सब क्या रहता है, बना हुआ होता है न्यूट्रिशन भाई, जिसको बोलते हैं एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल, है ना। तो ये होता है मैट्रिक्स। फिर हम बात करते हैं अगर फाइव सेल्स की बात करें, काहे कि सेल्स की बात करते हैं। नंबर भाई मैट्रिक्स हो गया, मैट्रिक्स जो आपका लिक्विड है। फिर हम बात करते हैं नंबर दो पे सेल्स। सेल्स इसमें कौन सी हैं, जिसमें सबसे पहले नंबर की जो सेल है उसको बोलते हैं फाइब्रोब्लास्ट सेल। अब एक खास चीज ध्यान रखो, कहीं पर भी शब्द आए ब्लास्ट, बाहर अगर आ जाए तो ब्लास्ट मतलब ब्लास्ट हो गया, है ना, वो ब्लास्ट नहीं। यहां पे कहीं भी आपके ह्यूमन एनाटॉमी में या biology में शब्द आए ब्लास्ट मतलब समथिंग गोइंग टू फॉर्म, कुछ फॉर्मेशन, किसी चीज की मेकिंग हो रही। अब नाम क्या है, फाइब्रोब्लास्ट सेल, मतलब ये फाइबर्स की मेकिंग करेंगे। काहे कि फाइबर्स की मेकिंग। देखो इधर फिगर में साफ साफ दिया है, ये क्या है भाई आपका फाइब्रोब्लास्ट है ना, फाइब्रोब्लास्ट है। और ये क्या है, कैसा है, सिलेंड्रिकल फॉर्म में है। कैसा है, सिलेंड्रिकल फॉर्म में है। और बंच ऑफ फाइबर्स, ये क्या है, बंच ऑफ फाइबर्स। देखो कितने सारे फाइबर्स है ना। तो ये काम क्या करता है, फाइबर्स को प्रोड्यूस करने। और फाइबर क्या होता है भाई, फाइबर एक तरह का होता है प्रोटीन। तो ये ब्रांच होता है, लार्जेस्ट सबसे बड़ा होता है, मैक्सिमम होता है नंबर में, और कंपोज्ड ऑफ प्रोटीन का बना हुआ होता है। फंक्शन, मेनली फंक्शन फाइब्रोब्लास्ट का produce fibres and matrix, but सबसे मैक्सिमम नंबर ऑफ मैट्रिक्स जो प्रोड्यूस करता है फाइब्रोब्लास्ट सेल्स है विद फाइबर्स। बात समझे, क्योंकि मैट्रिक्स में फाइबर्स भी होते हैं, है ना। तो सबसे ज्यादा मात्रा में कहीं पर भी ब्लास्ट आ जाए, कुछ चीजों का ध्यान रखो, ब्लास्ट आ जाए मतलब कुछ फॉर्म हो रहा है, और अगर क्लास्ट आ जाए, clast C L S T, clast आ जाए, it means वो कुछ डिस्ट्रॉय करने का काम कर रहा है। अगर ब्लास्ट आ जाए तो मेकिंग और क्लास्ट आ जाए तो डिस्ट्रॉय, ठीक। तो ये हो गई फाइब्रोब्लास्ट सेल। और कौन सी सेल्स हैं भाई, मैक्रोफाजेस। मैक्रोफाजेस क्या होते हैं, मैक्रोफाज मतलब समथिंग गोइंग टू इंगल्फ, इसको बोलते हैं सेल ईटिंग, इसको हिस्टोसाइट्स भी बोलते हैं। इनका काम क्या होता है, किसी तरह का कोई फॉरेन मटेरियल, बैक्टीरिया, फंजाई, है ना। देखो ध्यान से देखो, ये हैं क्या हमारे ब्लड के अंदर जब ये रहते हैं तो इनको बोलते हैं मोनोसाइट। क्या बोलते हैं, मोनोसाइट। बट यही टिश्यू में जब आ जाते हैं तो इनको हम बोलते हैं मैक्रोफाज। दोनों सेम चीजें, कहीं कोई फर्क नहीं है। आपकी जब भाई जैसे ह्यूमन बॉडी होती है, अगर ह्यूमन बॉडी की बात करें तो ह्यूमन बॉडी में जब तक कोई चीज़ ब्लड के अंदर है तो यहाँ पे बोलेंगे इसको मोनोसाइट, और जब कोई चीज़ टिश्यूज़ के अंदर आ जाए तो उसको बोलेंगे हम मैक्रोफाजेस या हिस्टोसाइट। हिस्टो मतलब टिश्यूज और साइट मतलब सेल, ठीक। तो हिस्टोसाइट, तो टिश्यू की जो सेल होती है उसको क्या बोलते हैं, फैगोसाइट। ये का इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है जो भी सेल इन्फेक्टेड हो गई हैं, जो भी सेल्स इन्फेक्टेड हो गई हैं, सपोज करो ये कोई सेल है जो इन्फेक्टेड हो गई है, तो माइक्रोफाज क्या करेगा, इसको ऐसे ऐसे करके क्या करेगा, फैगोसाइटोसिस, मींस ये इसको इंगल्फ करके खा जाएगा, खा के क्या क्लीनिंग का काम करेगा। मींस ये एक तरह से बात करो, ये क्लीनर का काम करता है connective tissue. कनेक्ट भाई कोई भी सेल अगर डैमेज है, अगर खराब हो गई है तो क्या हमारे ब्लड में पड़ी रहेगी, ब्लड में पड़ी रहेगी तो किसी तरह किसी न किसी तरीके की प्रॉब्लम कॉज करेगी। तो इस प्रॉब्लम से निकलने का तरीका कैसे रहता है, तो बॉडी में सब कुछ एकदम परफेक्ट बना है, क्लीनर भी है, तो ये मैक्रोफाजेस क्या होते हैं, कोई बैक्टीरिया फंगस कुछ भी आ गया हो, है ना, जो हमारी सेल को इन्फेक्टेड, मान लिया कोई सेल इन्फेक्टेड हो गई, सही तरीके से काम नहीं कर पा रही, ये क्या करेगा, मैक्रोफाजेस जाएगा उसको खा लेगा, ऐसे मुंह फैलाएगा और अपने अंदर समा लेगा, उसी को बोलते हैं फैगोसाइटोसिस या सेल ईटिंग, ठीक। देखो यहाँ पे यहाँ पे देखो सेल है, ये देखो ये ये इंगल्फ करने का काम कर रही है ना, तो इस तरह से मैक्रोफाजेस वर्क करते हैं। फिर आती मास्ट सेल्स। मास्ट सेल बड़ी इंपॉर्टेंट भाई, काम क्या करती, अगर यही मास्ट सेल ब्लड में होती हैं, यही मास्ट सेल ब्लड में होती तो उनको बोलते हैं बेसोफिल्स। मास्ट सेल जब ब्लड में होती हैं तो उनको क्या बोलते हैं, बेसोफिल्स। यही मा यही जो है सेल्स जब टिश्यूज में आ जाती हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं, मास्ट सेल्स, ठीक। काम वही, ये छोटे से शेप की एमोबॉइड शेप, इरेगुलर शेप होता है, उस तरह होती है। इनका काम क्या होता है, ये बहुत सारी चीज़ों को सिक्रीट करते हैं समय के अनुसार, जैसे हिस्टामिन को सिक्रीट करते हैं। मास्ट सेल्स कहाँ से भाई, जैसे ब्लड मटेरियल है, ये देखो ये हमारी क्या है, मास्ट सेल्स हैं, ये हमारी मास्ट सेल्स हैं, ठीक। इस तरह से इरेगुलर अमीबॉइड शेप की होती हैं सेल्स, और ये क्या करती है, ग्रेनुलर फॉर्म में हिस्टामिन को सिक्रीट करती हैं। कब सिक्रीट करेंगे भाई, किसी तरह की कोई एलर्जिक रिएक्शन हो जाए, किसी तरह की कोई एलर्जिक रिएक्शन हो जाए। अच्छा, इनके काम भी अलग अलग जगहों पे अलग अलग हैं। सपोज करो कोई मॉस्किटो आया और काट के चला गया, मॉस्किटो आया और काट लिया, जैसे काटेगा तुरंत हिस्टामिन रिलीज होगा और जो जो हमारी जो ये वेसल्स होती हैं, ब्लड वेसल्स, इसको क्या करेगा, डायलेट करने का काम करेगा। क्या डायलेट करने का काम करेगा, मींस अगर मान लिया ये है आपकी ब्लड वेसल, ठीक, तुरंत हिस्टामिन सिक्रीट होगा और ये ब्लड वेसल का क्या होगा, डायमीटर इंक्रीज हो जाएगा। इससे फायदा क्या होगा, इससे फायदा ये होगा कि वहां पे ब्लड का सर्कुलेशन ज़्यादा हो जाएगा, मींस प्रोटेक्शन के लिए ज़्यादा, मींस कहते हैं ना कहीं गांव में आग लग गई, लोग चिल्लाना शुरू करते हैं तो अगल बगल के गांव के लोग भी वहां पे पहुंच जाते हैं।
किसी मॉस्किटो ने काट लिया, काटने के बाद क्या होगा भाई, उसने चिल्लाना शुरू किया, मीन्स वहां पे पेन हुआ, इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स गए, तो वैसोडाइले हिस्टामिन रिलीज हुआ, वैसोडाइलेटर्स का काम किया उसने, और ढेर सारा ब्लड, ताकि एक साथ जगह छोड़ दी, ज़्यादा लोग पहुंच जाओ भाई मदद के लिए। इसीलिए वहां पे ध्यान से देखो रेडनेस आ जाती है। क्यों लाल हो जाता है? क्योंकि हिस्टामिन रिलीज होता है। ठीक उल्टा, जब कहीं पे किसी तरह का कोई पॉल्यूशन हो, पॉलेंस हो, ग्रेन्स हो, डस्ट उड़ रही हो, तो वहां पे क्या होता है, फिर हिस्टामिन रिलीज करता है, और क्या काम काम क्या करता है वो, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शंस का काम करता है। ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन का काम कैसे भाई, ब्रोंक्योल्स को क्या कॉन्स्ट्रिक्ट कर देता है, ताकि ज़्यादा भाई हमारी बॉडी क्या करेगा, डिफेंस मैकेनिज्म है, डस्ट ज़्यादा आ रही है नेजल से, ब्रोंको ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन का काम करेगा, ज़्यादा सांस नहीं ले सकते आप, मतलब यहाँ पे सांस कम लो, पॉलेंस हैं, ठीक। किसी तरह का कोई परफ्यूम, बहुत ज़्यादा परफ्यूम कोई अगर लगा के आया है और उसकी स्मेल अच्छी नहीं है, तो क्या काम करते हो भाई, जाहिर सी बात है आदमी सोचता है थोड़ा सांस रोक ले, कहीं पे किसी तरह की बैड स्मेल सी आ रही है, आदमी सांस रोकने की कोशिश करता है, ठीक। हमारी बॉडी कॉन्स्ट्रिक्शन का काम करती है। जैसे अस्थमेटिक पेशेंट को यही प्रॉब्लम हो जाती है, ज़्यादा रिलीज होता है। अब ऐसे केस में जब अस्थमेटिक पेशेंट ऑलरेडी एलर्जिक है, वो कहीं एलर्जिक कंडीशन में जाएँ तो मीन्स पहले ही उनकी ब्रोंकियोल्स कॉन्स्ट्रिक्ट हो रखी हैं, फिर और कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएंगी, फिर उनको क्या दौरा पड़ने लगता है, सांस नहीं ले पाते हैं। वो क्या करते हैं, इनहेलर लेके रखते हैं ना, मुंह में लिया, क्या होता है उसमें एंटीहिस्टामिन्स या स्टेरॉइड्स होते हैं, वो क्या काम करते हैं, ब्रोंको डायलेट कर देते हैं। भाई ब्रोंको जो हमारे हिस्टामिन ने ब्रोंकियोल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करके रखा है तो उसको डायलेट कर लेते हैं, आराम से लंबी सांस लिए और रिलैक्स हो जाते हैं, ठीक। तो इस तरह से मास्ट सेल्स बहुत जरूरी हैं। एक तो हिस्टामिन हो गया, ठीक, दूसरा सेरोटोनिन को रिलीज करते हैं। सेरोटोनिन, अब जैसे कोई पेशेंट सो रहा है, जब सो रहा है तो ब्लड वेसल को क्या कर देते हैं, नैरो कर देते हैं, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन, ब्लड वेसल को कॉन्स्ट्रक्ट करने का काम करते हैं। उससे क्या होगा, हार्ट को ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आराम से थोड़ा थोड़ा ब्लड जाता रहे, मींस ब्लड सर्कुलेशन, बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है, वहाँ पे सेरोटोनिन अपने को रिलैक्स करने का काम करता है। फिर हेपेरिन, हेपेरिन भी आपकी मास्ट सेल्स सिक्रीट करती हैं। ये का हेपेरिन क्या करता है, हेपेरिन नेचुरल एंटीकोगुलेंट का काम करता है। अगर हेपेरिन हमारे ब्लड में नहीं होगा तो वेसल्स के अंदर ब्लड क्लॉट हो जाएगा, क्लॉट्स बन जाएंगे और ब्लड सर्कुलेशन हैम्पर्ड हो जाएगा, जिससे अलग अलग तरह की मीन्स इंसान सर्वाइव नहीं कर सकता। इसलिए हेपेरिन का होना जरूरी है। जिनके शरीर में हेपेरिन की मात्रा कम होती है उनको आर्टिफिशियली इंजेक्शन लेने पड़ते हैं, टैबलेट्स लेनी पड़ती हैं, क्योंकि यही एक ऐसा है जो ब्लड को फ्लो में बहने देता है। ज़्यादा क्या, अगर भाई यही हेपेरिन की मात्रा कम हो जाए तो जगह जगह क्लॉट्स बनने शुरू हो जाएंगे, है ना। तो मास्ट सेल की इंपॉर्टेंस। फिर एडिपोज सेल्स, एडिपोज सेल्स क्या होती भाई? भाई यहां तक तो हो गई कौन सी, मास्ट सेल। अब नेक्स्ट नंबर की सेल कौन सी है हमारी, नेक्स्ट नंबर की सेल है एडिपोज सेल। अब ये एडिपोज सेल क्या है भाई, ये oval shaped oval shaped cells होती हैं जो फैट को स्टोर करने का काम करती हैं। अब आप दबा के खाते रहते हो, खाते रहते हो, खाते रहते हो, ओवर ईटिंग करते रहते हो, सारी की सारी एनर्जी क्या हो जाती है, कंज्यूम तो हो नहीं जाती, तो वो क्या होती है, वो फैट के फॉर्म में एडिपोज टिश्यूज में स्टोर हो जाती है। तो ऐसी सेल्स को क्या बोलते हैं, एडिपोसाइट्स। और जो फैट स्टोर करते हैं उनको ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में, उनको क्या बोलते हैं, फैट ग्लोब्यूल्स। क्या होते हैं, फैट ग्लोब्यूल्स होते हैं। ये रिजर्व फूड का काम करते हैं। मींस कभी कई दिनों, कई मींस एक दो दिन आप खाना ना खाओ तो क्या होते हैं, फिर इसका इस्तेमाल शुरू हो जाता है। ये रिजर्व फूड का काम करते हैं हमारी बॉडी में, ठीक। फिर लिम्फोसाइट प्लाज्मा सेल्स होती हैं। प्लाज्मा सेल्स कैसे काम करती हैं, अमूबॉइड शेप की होती हैं और बड़ी ही इंपॉर्टेंट होती हैं। हमारी बॉडी का मिलिट्री सिस्टम है समझ लो lymphocytes, plasma cells. B lymphocytes बोलते हैं जो सिक्रीट करते हैं स्पेशली किसको, एंटीबॉडीज़ को। और एंटीबॉडी का हमारे अंदर की मिलिट्री का काम करते हैं। ये सही जगह पे लिम्फोसाइट्स क्या एंटीबॉडीज़ को रिलीज भी करते हैं, उनको ट्रांसपोर्ट करने का भी काम करते हैं। जहां जरूरत होती है वहां पे, जहां बीमारी होती है वहां मिलिट्री मीन्स जहां पे आतंकवादियों का अटैक यानी फॉरेन बॉडी जहां पे आती है उसके अगेंस्ट में भी लिम्फोसाइट्स का एंटीबॉडीज़ को बनाती हैं और भेज देती हैं, जाओ भाई वहां से इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन कर दो जाके, ठीक। फिर नेक्स्ट चीज क्या आती है, हमने क्या कहा था भाई, मैट्रिक्स की बात हो गई, सेल्स की बात हो गई। तीसरा नंबर क्या था connective tissue के लिए, फाइबर्स, ठीक। प्रीवियस में जो हमने बताया कि ये थ्री कंपोनेंट चाहिए स्ट्रक्चरल रिक्वायरमेंट, फाइबर्स चाहिए। फाइबर्स क्या होते हैं भाई, प्रोटीन होते हैं। अब फाइबर्स में देखो एक होता है व्हाइट कोलेजन फाइबर। क्या होता है, व्हाइट कोलेजन फाइबर। जहां पे स्ट्रेंथ की जरूरत होती है, ताकत की जरूरत होती है, वहां पे यूज होते हैं व्हाइट कोलेजन फाइबर्स। फिर जहां पर आ, बात करें अगर फ्लेक्सिबिलिटी की जरूरत होती है, वहां पे येलो कोलेजन फाइबर्स, फ्लेक्सिबल जगह, जैसे हमारा क्या हो गया, नोज टिप हो गई है ना, फ्लेक्सिबल है ना, दब रही है, ईयर पिन ना दब रहा है, यहाँ पे इलास्टिक फाइबर्स, ठीक। रेटिकुलिन फाइबर्स, ये नेटवर्क का काम करते हैं, बेस का, बेस बनाने का काम करते हैं। तो ये तीन तरह के फाइबर्स होते हैं, वन बाय वन इसको भी देख लेते हैं भाई। White collagen fibres maximum strength, maximum ताकत का काम करते हैं, ठीक। वेवी लाइक टफ फाइबर्स होते हैं, बंडल्स में होते हैं, इनमें ब्रांचिंग नहीं होती। मेन चीज क्या, इनमें ब्रांचिंग नहीं होती। जैसे आप ये देखो इधर, ये क्या है, देखो इनमें किसी तरह की कोई ब्रांचिंग नहीं है, ठीक। लोकेशन क्या होती है, tendons between muscle and bone, between muscle and bone, है ना, या बिटवीन वर्टिब्री, एक वर्टिब्री से दूसरी वर्टिब्री के बीच में, वाइट, क्योंकि स्ट्रेंथ की जरूरत पड़ती है ना। ठीक वहीं येलो इलास्टिक फाइबर देखो आप, Yellow elastic fibre movement of nose, nose ऐसे ऐसे आप हिला सकते हो, कान का ऐसे ऐसे कर सकते हो आप, है ना। ये लिगामेंट्स का काम करते हैं, बांधने का काम करते हैं। और अगर इस ये क्या होते हैं, बहुत हाईली रेजिस्टेंट होते हैं केमिकल से, जल्दी ये क्या होते हैं, बॉयल नहीं होते। इनको अगर बाहर एक्सट्रैक्ट करके रखा जाए और बॉयल किया जाए, केमिकल में रिएक्ट कराया जाए तो जल्दी रिएक्शन नहीं करते। और ये कैसा है, इनकी ब्रांचिंग होती है, सिंगल शोइंग नेटवर्क होता है। देखो एक ही से सब कुछ बने हुए हैं, ये देखो ध्यान से, एक से ही वही नेटवर्क, सिंगल नेटवर्क होता है, सिंगल शोइंग नेटवर्क, ठीक। तो ये क्या करते हैं, इलास्टिक फाइबर्स की तरह काम करते हैं, yellow elastin fibres. Reticulin, reticulin fibres delicate framework, हमने कहा ना सिंगल एंड ब्रांच ये दोनों तरीके के होते हैं। जैसे ध्यान से देखो आप, ये ये पोर्शन कैसा है आपका रेटिकुलिन फाइबर्स का, ये क्या है, फ्रेमवर्क, हाईली ब्रांच्ड होते हैं, फ्रेमवर्क बनाने का काम करते हैं। जैसे lymphoid organ, spleen, lymph nodes, यहां पे रेटिकुलिन फाइबर्स, ठीक। तो ये तो बात हुई किसकी, कंपोनेंट्स जिनकी वजह से संयोजी ऊतक बना, मतलब कब संयोजी ऊतक बोलेंगे, ठीक। अब बात करते हैं type of connective tissue means classification of connective tissue की। अब हम पहुंचे कहां पे, अभी तक इंट्रोडक्शन और पार्ट कंपोनेंट कब connective tissue बोलेंगे और connective tissue के अंदर क्या क्या होता था। अब हम पर्टिकुलर कितने टाइप, इन सब चीजों के बेस पे कितने टाइप के होते हैं उस पर। एक होता है भाई proper connective tissue. Proper connective tissue का मतलब प्योर, प्योर connective tissue. जैसे सपोज करो प्रॉपर बात की जाए, जैसे कोई शुद्ध हिंदी बोलता हो, शुद्ध हिंदी मतलब हिंदी में जैसे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग प्रॉपर मींस प्योर फॉर्म में कोई लैंग्वेज नहीं बोलते, ना इंग्लिश ना हिंदी। कोई शुद्ध हिंदी बोलता हो जो मिलावट ना करता हो, है ना। आ, चुपके चुपके एक धर्मेंद्र और अमिताभ बच्चन की पहले की मूवी आई थी, उसमें देखा था प्योर हिंदी, धर्मेंद्र जो जब ड्राइवर बन के गया था तो प्योर हिंदी बोलता था, है ना। तो इसी को हम भी कहने का मतलब ये प्रॉपर connective tissue सिर्फ और सिर्फ connective tissue का काम करते हैं, मीन्स इनमें मिलावट नहीं होती। दूसरा एक टाइप होता है स्पेशलाइज्ड connective tissue, इसमें क्या है, मॉडिफिकेशंस होते हैं, ठीक। और प्रॉपर या प्योर में किसी तरह का कोई आ, मिलावट नहीं होती है, ठीक। तो अब हम बात करें प्रॉपर की, पहले बात कर लेते हैं फिर स्पेशलाइज्ड की कर लेंगे। प्रॉपर connective tissue की अगर हम बात करें तो प्रॉपर दो तरह के होते हैं, एक लूज connective tissue. अब अगर लूज connective tissue की बात करें तो लूज connective tissue में क्या होगा, लूज का मतलब भाई देखो connective tissue में हमने क्या कहा, सेल्स होंगे, मैट्रिक्स हो गया और फाइबर्स होंगे। अब लूज की बात करें तो लूज में जैसे नाम से पता चलता है, ये देखो ये फाइबर्स हो गए, कुछ सेल्स हो गए, है ना, बाकी मैट्रिक्स। इसका मतलब जो लूज connective tissue होगा इसमें मैट्रिक्स ज्यादा होगा और फाइबर्स कम होंगे। लूज का मतलब यही हुआ ना कि भाई फाइबर्स इधर उधर पड़े हुए हैं दूर दूर पे और मैट्रिक्स ज्यादा है। अब इसके पार्ट की बात करें अगर, Areolar tissue, adipose loose connective tissue, reticular loose connective tissue. ठीक, फिर वन बाय वन हम भी डिस्कस कर लेते हैं। डेंस दूसरा क्या है, डेंस connective tissue. अब डेंस connective tissue की बात करें अगर, तो इसका मतलब क्या होता है, मोर फाइबर्स। भाई अगर डेंस connective tissue की बात करें, इसका मतलब इसमें क्या है, बहुत सारे फाइबर्स हैं जो एकदम यूनिफॉर्म टाइप में, और इनमें जब फाइबर्स ज़्यादा है इनमें मैट्रिक्स कम होता है, लिक्विड इनमें कम होता है। जैसे इसके इसके क्या पार्ट है, dense regular connective tissue, dense irregular connective tissue और इलास्टिक connective tissue. ठीक, ये तो बात हुई किसकी, प्रॉपर प्योर connective tissue की। अब बात करते हैं specialised connective tissue. Specialised connective tissue यानी connective tissue में जो मॉडिफिकेशंस होते हैं, जैसे आपका हो गया स्केलेटल connective tissue, सीटी मतलब connective tissue. दूसरा हो गया fluid connective tissue या वैस्कुलर टिश्यू। ठीक, स्केलेटल connective tissue की अगर हम बात करें तो इसके सब पार्ट में बोन और कार्टिलेज आता है। बोन की बात करें तो बोन दो तरह का होता है, एक कैंसलस होता है, कॉम्पैक्ट होता है। कार्टिलेज की बात करें तो hyaline cartilage, elastic and fibro cartilage. ठीक, वैस्कुलर फ्लूइड की बात करें तो इसमें क्या आता है, आपका ब्लड आता है और लिम्फ आता है। तो ये हुई बात किसकी, total classification of connective tissue. इसको एक पेपर पे बना लेना बहुत अच्छे से, ठीक, बहुत अच्छे से बना लेना। और फिर वन बाय वन हम क्या करते हैं, एक एक की स्टडी करना शुरू करते हैं। ठीक, सारा का सारा कोशिश करेंगे कि इसी में हम खत्म कर दें। ठीक, Classification क्लियर हो गया, proper connective tissue, specialised connective tissue. एक पेपर में हॉरिजॉन्टल में बना लेना, बहुत अच्छे से रट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है और अलग अलग फॉर्म में आता है। ठीक, अब हम बात करें सबसे पहले किसकी, loose connective tissue. Loose connective tissue का मतलब ही क्या है, less fibre, less fibres and more matrix. जैसे ये देखो भाई बना हुआ है, इसमें क्या है, देखो दो फाइबर्स दिख रहे हैं, दो चार फाइबर्स दिख रहे हैं, बाकी सारा का सारा मैट्रिक्स है, थोड़ी बहुत सेल्स हैं। क्यों? क्योंकि भाई सेल्स भी होंगी, फाइबर्स भी होगा और मैट्रिक्स भी होगी, क्योंकि तीनों कंपोनेंट अगर नहीं मिलते हैं तो क्या connective tissue नहीं होता है, है ना। अब इसमें जो कनेक्ट लूज connective tissue है, इसमें सबसे पहले आता है areolar tissue, areolar connective tissue. Areola मतलब ही होता है क्या, स्पेस। ये क्या है, स्किन के नीचे स्पेस देने का काम करते हैं। दूसरा पैकिंग मटेरियल, कोई भी चीज है उसको पैक करने का, जैसे आप कहीं से कुछ ऑर्डर करके मंगाते हो उसकी अच्छे से पैकिंग करते हैं ना, तो ये क्या काम करते हैं, पैकिंग मटेरियल का काम करते हैं। दूसरी बात अगर हम करें, कहीं पे भी अगर चोट लग जाती है, चोट लग जाती है तो ये क्या करते हैं, ये चोट जल्दी भरने का काम करते हैं। कहीं अगर आपको चोट लग गई तो चोट भरने का काम करते हैं। और बॉडी में बहुत ज़्यादा वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं, लूज फाइबर होता है, मैनी स्पेस बिटवीन, ठीक है, स्पेस होता है, most widely distributed connective tissue होता है। Almost it is found in almost every part of body fluids, body के सभी बॉडी फ्लूइड में ये प्रेजेंट होता है। अंडर the skin, location की बात करें तो अंडर the skin, skin और मसल, स्किन और मसल को जोड़ने का काम करता है हमारा। हमने क्या कहा, सारे connective tissue का काम होता है एक दूसरे से एक दूसरे को कनेक्ट करके रखना। तो ये क्या करता है, स्किन को मसल से जोड़ने का काम करता है। Supporting of blood vessels, blood vessels को सपोर्ट करता है, ब्लड वेसल्स के चारों तरफ क्या है, सपोर्टिंग सिस्टम का काम करता है। नर्व, एलिमेंट्री कैनाल्स, ये क्या है, सपोर्ट करता है। ठीक, ग्लैंड्स, ग्लैंड्स को सपोर्ट देता है ताकि वो सिक्रीशन प्रॉपर कर सके, है ना। मीन ये क्या है, पैकिंग मटेरियल, पैक करने का काम करता है। कोई भी ऑर्गन है उसको क्या प्रोटेक्शन देता है। ठीक, तो ये बात हो गई Areolar connective tissue. कहीं भी चोट लगेगी सबसे पहले यही टिश्यू आता है जो जितना भी घाव हो गया उसको फिलिंग का काम करता है। फिर बात करते हैं एडिपोज टिश्यू की। Adipose tissue consist of several cells, बहुत सारी सेल्स होती हैं। इसमें खास चीज क्या होती है, फैट ग्लोब्यूल्स होता है। अब फैट ग्लोब्यूल्स जो होता है वो कैसे होता है भाई, देखो ध्यान से, सपोज करो कि ये एडिपोज टिश्यू है, ठीक, एडिपोज टिश्यू के अंदर सेल्स है जिसको बोलते हैं एडिपोसाइट्स। इसके अंदर होता है फैट ग्लोब्यूल्स, बड़ा सा फैट ग्लोब्यूल्स होता है, ठीक। बाकी ये इधर साइटोप्लाज्म और बाहर की तरफ कॉर्नर पे ये न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस कैसा होता है, कॉर्नर्स की तरफ, बाहर की तरफ, साइटोप्लाज्म बाहर की तरफ, बीच में बड़ा सा फैट ग्लोब्यूल्स है ना। देखो यहाँ पे एडिपोसाइट्स की, ये देखो ध्यान से, ये देखो, ये है, ये सेल हो गई, ये इसका न्यूक्लियस हो गया, ठीक। ये देखो ये सेल्स हैं, ये इसका ये न्यूक्लियस हो गया, ठीक। तो इस तरह से करके जैसे यहाँ पे देखो ये न्यूक्लियस है, है ना, साइटोप्लाज्म है, और ये बड़ा सा जो वाइट वाइट दिख रहा है ये फैट ग्लोब्यूल्स है। फैट ग्लोब्यूल्स का काम का काम क्या करता है, ये फैट सेल्स, फैट को स्टोर करने का काम करता है। जब कोई एक्सेसिव इनटेक करता है न्यूट्रिएंट्स को तो ये क्या करता है, फैट में उसको कन्वर्ट करके रिजर्व फूड बनाने का काम करता है, ठीक। ये सेल्स के नीचे सबक्यूटेनियसली पूरे उसमें फैले हुए होते हैं एडिपोज टिश्यू, ठीक। ये इसकी बात हुई। अब एडिपोज टिश्यू में भी का जो मेजर फंक्शन होता है वो क्या होता है, देखो जैसे कोई मोटा होता है, अगर वो गिर जाए तो उसको चोट कम लगती है, शॉक एब्जॉर्बर का काम करता है हमारा। दूसरा, ये जिस जो ज़्यादा मोटा होता है, ज़्यादा फैटी होता है, फैट लेयर्स ज़्यादा होती हैं, एडिपोज टिश्यूज ज़्यादा होते हैं उनमें, भाई फैट लेयर्स मतलब एडिपोज टिश्यूज ज़्यादा होते हैं, तो क्या उनको ज़्यादा ठंड नहीं लगती, क्यों? क्योंकि जो एडिपोज टिश्यूज हैं ये इंसुलेशन का काम करते हैं, मींस बॉडी के अंदर की हीट बाहर नहीं जाने पाती। आजकल ठंडी बहुत है, हम लोग क्या है एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक कपड़े पहने रहते हैं। जो ज़्यादा हेल्दी होते हैं आप देखो उनको, इवन गर्मी में भी हम लोगों को क्या नॉर्मल अगर लगता है तो उनको पसीना फिर भी आता रहता है। तो जो लोग मोटे होते हैं उनको इसीलिए ज़्यादा पसीना आता है, ठीक। उसके पीछे का और रीज़न बताते हैं। अच्छा, दूसरा क्या है कि जब कोई मोटा होता है तो क्या करता है वो, उसका शॉक एब्जॉर्बर जैसे ऑर्गन्स हैं, किडनी हो गई आपकी, आईबॉल्स हो गई, अंदर और बॉडी के विसरल ऑर्गन्स हो गए, उनके बीच में क्या है, एडिपोज टिश्यूज हैं। एडिपोज टिश्यूज क्या शॉक एब्जॉर्बर काम करते हैं, मीन्स किसी ने मारा ऐसे करके तो उनके ऑर्गन भी सुरक्षित, मीन्स कहने का मतलब अगर नुकसान है तो कहीं कहीं पे फायदे भी होते हैं, ठीक। Subcutaneously subcutaneously and around the visceral organ. Visceral organ कौन से, जैसे आपके हार्ट हो गया, लीवर हो गया, किडनी हो गए, जो अंदर की तरफ हमारे प्रेजेंट है, उनको भी ये क्या करते हैं, प्रोटेक्शन का काम करते हैं। अब दो तरीके की एडिपोसाइट सेल्स होती हैं भाई। जो एडिपोज टिश्यू हैं उनके अंदर जो सेल्स होती हैं जिनके अंदर फैट ग्लोब्यूल्स होता है, उन सेल को क्या बोलते हैं, एडिपोसाइट्स बोलते हैं। साइट मतलब सेल, एडी मतलब एडिपोज के यानी फैट के, ठीक। ये दो तरह की होती हैं। एक होता है मोनोलॉकुलर। मोनोलॉकुलर में एक सिंगल फ्लैट फैट ग्लोब्यूल होता है, इसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी कम होता है। अगर माइटोकॉन्ड्रिया कम होगा तो हीट जनरेशन कम होगा। इसको फूड सब्स्टिट्यूट की तरह यूज़ करते हैं। कैसे? फूड सब्स्टिट्यूट की तरह, मतलब एक दो दिन खाना ना मिले तो यहाँ पे जो स्टोर होकर रखा है न्यूट्रिएंट्स वो यूज़ किया जा सकता है। किसमें? खाने की तरह, मीन्स न्यूट्रिएंट्स की तरह। दूसरा होता है आपका ये, और इसको क्या बोलते हैं, वाइट एडिपोसाइट्स। दूसरा होता है brown adipocyte. Brown adipocytes, brown like adipocyte, ये ब्राउन कलर का होता है। इस ये मल्टीलोकुलर होता है, इसमें कई फैट ग्लोब्यूल्स होते हैं। अब देखो ध्यान से, इसमें जैसे ये एक अकेला, ये है मोनोसाइट है ना, मोनोलोकुलर या वाइट एडिपोज, इसमें एक ही फैट ग्लोब्यूल्स है। अब इसमें देखो ब्राउन में, ब्राउन में देखो एक ये हो गया है ना, एक ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, कई सारे एडिपोज टिश्यूज, कई सारे एडिपोज सेल्स हैं यानी फैट ग्लोब्यूल्स हैं। इसमें माइटोकॉन्ड्रिया ज़्यादा होता है, हीट जनरेशन ज़्यादा होता है। दूसरी चीज़ ये कि जब हीट जनरेशन ज़्यादा होगा तो ये ऐसे मैमल्स में या ऐसे एनिमल्स में या ऐसे ह्यूमन बीइंग्स में ज़्यादा होते हैं जो बर्फीले एरियाओं में रहते हैं। बहुत सारे लोग देखो, हम लोगों को यहाँ पे भी हल्की सी ठंड पड़ती, हवा चलती, ठंड लगने लगती। बहुत लोग जो पहाड़ों पे रहते हैं, जिनका घर ही है जहाँ पे अक्सर बर्फ़ गिरती रहती है, उनको देखो वो नॉर्मल जैसे हम लोग यहाँ कपड़े पहनते, क्यों? क्योंकि उनके वहाँ पे क्या है, ब्राउन एडिपोज टिश्यूज जो होते हैं, ब्राउन सेल्स जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में होते हैं। या हिबरनेटिंग मैमल्स जो पहाड़ों पे होते हैं <clears throat> जानवर, उनमें क्या है, ऐसे cells, brown cells, brown brown adipocytes ज़्यादा होते हैं। दूसरा <clears throat> जो ब्राउन एडिपोसाइट्स होते हैं इनके अंदर जो फैट ग्लोब्यूल्स होते हैं, इसमें इसको हम फूड न्यूट्रिएंट्स की तरह नहीं इस्तेमाल कर पाते, फूड न्यूट्रिएंट्स की तरह नहीं इस्तेमाल कर पाते, ठीक। तो ये किसकी बात हो गई, एडिपोसाइट्स की। रेटिकुलर connective tissue हमने क्या कहा, ये क्या करते हैं, स्मॉल बंडल्स का काम करते हैं और नेटवर्क बनाने का काम करते हैं। कैसे, it forms stroma of liver, spleen and lymph nodes, ठीक, small bundles with in the, तो इनका काम क्या होता है, मैट्रिक्स के अंदर क्या है, ये एक तरह का नेटवर्किंग एरिया का काम करते हैं, मेस लाइक स्ट्रक्चर बना के रखते हैं छोटे छोटे बंडल्स में। फिर बात करते हैं नेक्स्ट, लूज connective tissue खत्म, अब बात करते हैं डेंस connective tissue की। डेंस connective tissue में भाई, डेंस connective tissue में कौन कौन से, डेंस रेगुलर भी है, इरेगुलर भी है। तो इसमें क्या डेंस रेगुलर connective tissue की अगर हम बात करें, दे, देखो डेंस connective tissue देखो कितना बढ़िया शानदार सा दिख रहा है ना। जब हमने बड़ा पढ़ा था, जब पढ़ेंगे इरेगुलर तो उसमें देखेंगे क्या, बहुत सारा इधर उधर होगा, और जब पढ़ा था हमने लूज connective tissue उसमें क्या थोड़े से फाइबर्स थे, मैट्रिक्स ज़्यादा था। इसमें क्या है डेंस में, इसमें सब फाइबर्स ही फाइबर्स है, बहुत कम मैट्रिक्स होता है। इसका जो एग्जाम्पल होता है दो होते हैं, एक होता है टेंडन्स, एक होता है लिगामेंट्स। टेंडन्स और लिगामेंट। अब भाई ये टेंडन्स क्या होते हैं, मसल को बोन से जोड़ने का काम। मसल्स को भाई ये जो है आपकी क्या है, मसल्स है ना, ट्राइसेप्स, ऊपर क्या आता है बाइसेप्स आते हैं। मसल्स को बोन से जोड़ने का काम करते हैं हमारे टेंडन्स। भाई कभी भी आप जैसे एक्सरसाइज करते हो, कभी भी ध्यान दो, है बॉडी बिल्डिंग करने जाते हो, डंबल उठाते हो, बेंच बेंच मारते हो, है ना, पुशअप्स करते हो, तो क्या होता है, ऐसा तो है नहीं कि आपकी बाइसेप्स ट्राइसेप में लग जाती हूँ, या ट्राइसेप्स निकल के बाइसेप्स में आ जाती हूँ, या बाइसेप्स शोल्डर्स में आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनको टेंडन्स पकड़ के रखते हैं, बहुत मजबूत मसल होते हैं, ठीक, बहुत मजबूत टिश्यूज होते हैं। और ये करते हैं क्या, ये जो आपकी मसल्स हैं इनको बोन से चिपका के रखते हैं, पकड़ के रखते हैं, है ना। उम्र के साथ साथ जब टेंडन्स वीक हो जाते हैं तो आप देखते हो कि मसल्स, जो लोग बूढ़े हो जाते हैं, ध्यान से देखो उनकी जो मसल्स हैं वो क्या है, लटकना शुरू कर देती हैं, है ना। क्यों? क्योंकि टेंडन्स वीक हो जाते हैं। जब वीक हो जाते हैं तो वो बोन से मसल्स का जो जुड़ाव होता है टेंडन्स के थ्रू, वो वीक होने के कारण क्या लटकना शुरू कर देते हैं, जगह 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 उनकी स्किन लटकने लगती है। उसके पीछे की वजह क्या, आपके टेंडन्स वीक हो जाते हैं ना। फिर बात करते क्या है कि लिगामेंट की। लिगामेंट का काम क्या है भाई, एक बोन को दूसरी बोन से जोड़ने का काम करता है लिगामेंट्स। एक बोन से दूसरी बोन कहीं भी, चाहे शोल्डर हो, चाहे हाँ मतलब फोर हैंड हो, ठीक, आर्म हो, तो इन सब को कहीं भी एक बोन से दूसरी बोन को जोड़, भाई जाहिर सी बात है स्केलेटल सिस्टम खड़ा कर दिया बोन का, तो जाहिर सी बात है एक मारोगे तो सब बिखर जाएगा। उसको बोन्स को जोड़ने का काम भी तो करेगा, तो जोड़ने का जो काम होता है वो हमारे लिगामेंट्स का होता है, ठीक। तो ये बात हुई काहे कि टेंडन। और देख लें थोड़ा फिगर, अब ध्यान से देखो टेंडन क्या कर रहा है यहाँ पे, ये टेंडन देखो एक बोन को दूसरी बोन से जोड़ रहा है, ठीक।
मसल्स, ये देखो ये मसल्स हैं, ये मसल और बोन, ये देखो आपकी बाइसेप्स है, कौन जोड़ रहा है? आपके टेंडन्स जोड़ रहे हैं। टेंडन क्या का काम क्या है? मसल टू बोन। लिगामेंट का काम क्या है? बोन टू बोन, एक दूसरे को जोड़ के रखता है। ठीक, क्लियर हो गया ये। फिर बात करते हैं डेंस इर्रेगुलर connective tissues. ये क्या काम करते हैं? देखो यहाँ पे क्या इर्रेगुलर, कहीं भी कुछ भी फैला हुआ है, ठीक, इधर उधर इधर उधर, जैसे हमारे इर्रेगुलर पैटर्न में होता है, जैसे स्किन के नीचे या डीप डर्मिस के नीचे हमारे irregular connective tissues, dense irregular connective tissue present रहते हैं। ठीक वैसे ही इलास्टिक connective tissue, जहां पे इलास्टिसिटी की जरूरत हो, जैसे हमारी आर्टरीज होती हैं या ट्रैकिया होती है, वोकल कार्ड्स होते हैं, यहाँ पे क्या इलास्टिक की जरूरत, इलास्टिसिटी की जरूरत पड़ती है, तो वहाँ पे होते हैं इलास्टिक connective tissues जो जोड़ने का काम करते हैं। ये तो बात हुई का है कि भाई एक टाइप की यानी प्रॉपर connective tissue की। अब हम बात करते हैं मॉडिफाइड यानी स्पेशलाइज्ड connective tissue की बात करते हैं। स्पेशलाइज्ड connective tissue में दो तरह के थे भाई, एक तो क्या कार्टिलेज बोन आते हैं, दूसरा क्या आता है वैस्कुलर सिस्टम। वैस्कुलर सिस्टम में ब्लड और लिम्फ था, है ना। तो कार्टिलेज और बोन ये दोनों मिला के बनाते हैं हमारी बॉडी का एंडोस्केलेटल सिस्टम। वैस्कुलर सिस्टम देखो ब्लड और लिम्फ ये है वैस्कुलर सिस्टम में, इसको हम लोग यहाँ connective tissue में नहीं पढ़ेंगे, इसको हम पढ़ेंगे जब चैप्टर फाइव में हीमोपोएटिक सिस्टम आपका है, जब वहां पे वो पढ़ने जाएंगे तब हम ब्लड और लिम्फ के बारे में अच्छे से बात कर लेंगे। तो ये वाला जो connective tissue है हम वहां पे पढ़ेंगे। यहाँ पे हम दूसरा क्या कार्टिलेज और बोन के बारे में, कार्टिलेज पहले पढ़ लेते हैं। ठीक, कार्टिलेज में क्या है, कार्टिलेज को क्या बोलते हैं भाई, soft connective tissue compare to bone. ऐसा नहीं है कि ये सॉफ्ट होता है, लेकिन जब बोन से कंपैरिजन करते हैं तब ये सॉफ्ट connective tissue होता है। इसमें क्या होता है भाई, matrix of cartilage soft and pliable. Pliable मतलब दबा सकते हो जिसे, ठीक। मैट्रिक्स कैसा होता है, सॉफ्ट होता है, दब सकता है। Outer most covering of cartilage को क्या, पेरिकॉन्ड्रियम। जब कहीं पे पेरी और समथिंग आगे कुछ लग जाए, इसका मतलब ये आउटर कवरिंग की बात कर रहा है। यानी कि देखो टर्मिनोलॉजी समझते चलो, पेरिकॉन्ड्रियम मींस कॉन्ड्रियम की कवरिंग, कॉन्ड्रियम क्या, कार्टिलेज, ठीक। दूसरा क्या है, cartilage producing cells arrange the periphery of cartilage known as chondroblast cells. फिर देखो आ गया क्या, कॉन्ड्रोब्लास्ट। कॉन्ड्रोब्लास्ट मतलब क्या, कॉन्ड्रीसाइट्स, यानी कि कार्टिलेज की जो सेल्स होती हैं उनको जनरेट करने का काम करते हैं। कॉन्ड्रोब्लास्ट समथिंग मेकिंग, कुछ बना रहे हैं, ठीक। Mature cells of chondrocyte, chondrocyte को बनाता कौन है, कॉन्ड्रोब्लास्ट। समझो बात को, कंफ्यूज मत होना। ब्लास्ट मतलब समथिंग कुछ बनाया जा रहा है, किसे बना रहे हो, कॉन्ड्रोसाइट्स को। कार्टिलेज की जो सेल्स होती हैं उनको बोलते हैं कॉन्ड्रोसाइट्स। ध्यान रखना, ये सब एम सी क्यू में पूछा जा सकता है, ठीक।
अब कॉन्ड्रोक्लास्ट शुरू में ही हमने बताया, क्लास्ट आ जाए मतलब समथिंग डिस्ट्रॉइंग, कुछ टूट रहा है, कुछ कुछ बिगाड़ा जा रहा है, कुछ डिस्ट्रॉय किया जा रहा है। ब्लास्ट मतलब कुछ बनाया जा रहा है, B for blast, B for बनाना, मतलब उसको क्या बनाया जा रहा है। किसको बनाया जा रहा है? कॉन्ड्रोसाइट्स। साइट्स कहीं पे लग जाए मतलब सेल्स, जैसे कार्टिलेज की सेल्स को कॉन्ड्रोसाइट्स, यहीं पे अगर आ जाएगी बोन की सेल्स क्या बोलेंगे? ऑस्टियोसाइट। अब कॉन्ड्रोब्लास्ट मतलब कार्टिलेज की सेल्स को बनाना मीन्स कॉन्ड्रो, यहीं हो जाए ऑस्टियोब्लास्ट मतलब ऑस्टियोसाइट बनाना, यानी बोन की सेल को बनाना। बिल्कुल कंफ्यूज मत हो, लिखते चलो ना, बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। ठीक, तो कॉन्ड्रोक्लास्ट क्या है? Cartilage destroying cells. Destroying cells क्या का, का, क्या काम होता है भाई? कहीं पे कुछ डैमेज हो जाए तो उसको क्या है, एक्सक्रीट करने का काम, डिस्ट्रॉय कर दिया जाते हैं। Matrix made up of protein, protein क्या क्या बोलेगा उसको? कॉन्ड्रिन। जो प्रोटीन होती है, पूछ सकते हैं एम सी क्यू में, कार्टिलेज की जो प्रोटीन होती है उसको क्या बोलते हैं? कॉन्ड्रिन। कार्टिलेज की जो सेल होती है उसको क्या बोलते हैं? कॉन्ड्रोसाइट। ठीक, और कार्टिलेज फॉर्मेशन किससे होता है? कॉन्ड्रोब्लास्ट। कार्टिलेज सेल्स को डिस्ट्रॉय कौन करता है? कॉन्ड्रो कॉन्ड्रोक्लास्ट। ठीक, तो ये ध्यान रखना। कॉन्ड्रिन जो प्रोटीन होती है काहे की बनी होती है भाई? Mucopolysaccharide, glycoproteins, protein present chondrin हो गई। ठीक, अब ये कहाँ पे होंगी? जहां पे टफ और फ्लेक्सिबिलिटी की जरूरत हो। इसके भी जो टाइप्स होते हैं कार्टिलेज के, तीन तरह के हैं, hyaline cartilage, elastic and fibro cartilage. कौन कौन सा? हाइलिन, इलास्टिक और फाइब्रो कार्टिलेज। पहला देखते हैं हम हाइलिन कार्टिलेज। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट ऑन कार्टिलेज भी पूछा जा सकता है एग्जाम में, ध्यान रखना। तो पहले टाइप का जो कार्टिलेज है उसको हम क्या बोलेंगे? Hyaline cartilage. अब ये हाइलिन कार्टिलेज कहाँ होता है भाई? आर्टिकुलेटिंग जॉइंट। भाई ये जॉइंट है, इनकी जो लेयर बनाने का, ध्यान से समझो, जब कार्टिलेज फ्रैक्चर होता है जल्दी ठीक नहीं होता। अब ये बोन्स हैं, जैसे हमारी पैर की बोन्स हो गई, नी एंड वो बोन हो गई है ना, या हाथ की बोन हो गई ऐसे ऐसे करके, या फिंगर्स की बोन हो गई। अब ये जो बोन्स हैं इनमें जब मूवमेंट होता है, मूवमेंट होगा तो क्या होगा, एक दूसरे में फ्रिक्शन होगा, है ना। तो फ्रिक्शन के लिए बीच में क्या लगा रखा है? कार्टिलेज लगा रखा है। कार्टिलेज क्या काम करेगा? स्मूथ सरफेस देने का काम करेगा, जिससे इसके बीच में जो साइनोवियल फ्लूइड लगा हुआ है वो फ्लूइड लुब्रिकेटिंग एजेंट, ताकि इसी कार्टिलेज पे आसानी से ये जो दो बोन है ये आराम से मूवमेंट कर सके, एक दूसरे से टकराए नहीं। जब टकराएंगे तो घिस जाएंगे, घिस जाएंगे तो प्रॉब्लम होगी, इन्फ्लेमेशन हो जाएगा, राइट। फिर दुनिया भर की समस्याएं आ जाएंगी, समस्याओं के बारे में बाद में बात करेंगे। तो बात समझ में आया? लॉन्ग बोन, बड़ी बोन्स के क्या होते हैं? बोन्स के कवरिंग पे, या फिर जो ट्रैकिया की रिंग्स होती हैं, ट्रैकियल रिंग्स होती हैं, ध्यान से देखो मैं फिगर पे दिखाता हूं। देखो ये ट्रैकियल कार्टिलेज, ये देखो ये जो रेड रेड से दिख रहे हैं, ट्रैकियल्स की रिंग को कनेक्ट करने का काम करते हैं। यहाँ पे आर्टिकुलेटिंग कार्टिलेज, देखो ध्यान से, ये जो ये दिख रहा है ये क्या है हमारा, ये हाइलिन कार्टिलेज होता है। लॉन्ग बोन पे ये कवरिंग, अगर यही कार्टिलेज नहीं होगा, बीच में साइनोवियल फ्लूइड नहीं होगा, तो दोनों बोन आपस में टकरा जाएंगी, ठीक। और नेजल सेप्टम, नेजल सेप्टम देखो ये भी क्या है हमारा, ये नेजल सेप्टम। नेजल सेप्टम क्या होता है भाई, ये दो नॉस्ट्रल्स होते हैं, बीच में सेप्टम होता है, होता है ना, वो सेप्टम काहे का बना होता है, हाइलिन कार्टिलेज का बना होता है। इंपॉर्टेंट समझो कार्टिलेज की, ठीक। फिर बात करते काहे कि इलास्टिक कार्टिलेज। इलास्टिक कार्टिलेज मतलब फ्लेक्सिबिलिटी, नोज टिप, है ना, एपिग्लॉटिस, ये सब काहे के बने हैं, इलास्टिक कार्टिलेज की, ठीक, काहे के, इलास्टिक कार्टिलेज। फिर बात करते काहे कि नेक्स्ट है हमारा फाइब्रो कार्टिलेज। क्या है, फाइब्रो कार्टिलेज। ये इंटरवर्टिब्रल डिस्क, जो इंटरवर्टिब्रल डिस्क होती है, देखो फिगर मैंने दिखा रखा है, इंटरवर्टिब्रल डिस्क, एक वर्टिब्रल एक डिस्क से दूसरी डिस्क को जोड़ के रखने का काम करता है, उनके बीच में होता है ताकि वो टकराए नहीं। भाई हम लोग झुकते हैं, उठते हैं, झुकते हैं, उठते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, वेट उठाते हैं, तो क्या होता है, वर्टिब्रल डिस्क एक दूसरे में रगड़ खा सकती है ना, तो ये रगड़ खाने से बचे, उसको हम बचा के रखते हैं। और कहाँ है, articulating knee joint, knee joint जो होता है उनके बीच में लेयरिंग का काम करता है। और surrounding the rim of the body socket of hip and shoulder joint, hip joint में पेल्विक और शोल्डर जॉइंट्स में यहाँ पे क्या करते हैं, जो ये जॉइंट्स लगा हुआ है इस जॉइंट्स के ऊपर कवरिंग का काम करते हैं। कौन सा, फाइब्रोकार्टिलेज। जहाँ पे स्ट्रेंथ की जरूरत ज़्यादा होती है वहाँ पे फाइब्रोकार्टिलेज मतलब वाइट कोलेजन फाइबर्स होते हैं, ठीक। वाइट कोलेजन फाइबर्स की मात्रा यहाँ पे कहीं ज़्यादा होगी, क्यों, क्योंकि ये वही वही जगह भाई शोल्डर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ वाला होना चाहिए जॉइंट, पेल्विक लोअर का पूरा भार इसी पे होता है ना, तो ज़्यादा जोर की जरूरत पड़ेगी, तो ऐसी जगहों पे क्या होता है, white collagen fibres means fibrocartilage. इतना क्लियर हो गया कार्टिलेज। आगे बढ़ते हैं बोन टिश्यू पे भाई, आते हैं आप specialised type of bone tissue, ठीक। बोन टिश्यू में बोन क्या होता है, एक हार्डेस्ट एंड स्ट्रांग। देखो वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, ठीक, क्योंकि एक ही में हम चा, मैं चाह रहा हूं कि एक में ही ये खत्म हो जाए connective tissue, ठीक, ताकि नेक्स्ट में दूसरे में, तो परेशान मत होना, आराम से एक में, ठीक। बोन क्या है, hardest and rigid material connective tissue होता है। इसमें साठ से सत्तर परसेंट क्या है आपका इनऑर्गेनिक मटेरियल है, इसमें ऑर्गेनिक मटेरियल लिख गया है, ध्यान रखना ये क्या है, इनऑर्गेनिक मटेरियल है, Inorganic material like calcium के सॉल्ट, जैसे मेजर फॉर्म में कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम फास्फेट होता है, लेकिन कैल्शियम फास्फेट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। कोलेजन फाइबर्स थर्टी परसेंट से फोर्टी परसेंट लगभग ऑर्गेनिक पार्ट्स होता है, जिसमें बोन मैरो हो गया, मैट्रिक्स हो गया, and non pliable part means ये कैसा होता है, ये सॉफ्ट नहीं होता है, दबाने से दबेगा नहीं, बोन दबाने से दबेगा क्या, नहीं दबेगा, है ना। फिर सेल्स जो इसके अंदर की होती है उनको क्या बोलते हैं, ऑस्टियोब्लास्ट। क्या, ऑस्टियोब्लास्ट। ऑस्टियोब्लास्ट सेल्स मतलब, एक्सक्यूज मी, ऑस्टियोब्लास्ट का मतलब होता है immature bone cells, means bone cells कैसी मेच्योर नहीं हुई है ना। बोन सेल्स कौन सी होती है, उनका क्या नाम होता है, ऑस्टियोसाइट। ये क्या होती है, मैच्योर बोन। मैंने क्या कहा, जहां पे साइट लग जाए मींस ये सेल्स का नाम है, जहां पे ब्लास्ट लग जाए मतलब ये सेल्स को बना रही हैं। और क्लास्ट, बोन ईटिंग सेल्स कौन सी होंगी, ऑस्टियोक्लास्ट। क्लास्ट कहीं भी लग जाए मतलब ये समथिंग डिस्ट्रॉइंग, ईटिंग का काम कर रही हैं। तो बोन क्या है, अच्छा बोन में और क्या है खास चीज, कवरिंग ऑफ बोन, पेरी कहीं लग जाए पेरीऑस्टियम, ठीक, वहां पे क्या था पेरीकॉन्ड्रिन, कार्टिलेज में क्या था पेरीकॉन्ड्रिन, उसकी लेयर थी। यहां पे ऑस्टियम, बोन सेल्स को कौन कवर कर रखता है, पेरीऑस्टियम, ठीक, ये कवरिंग ऑफ बोन है। दूसरा, बोन के अंदर एक रेड बोन मैरो, एक येलो बोन मैरो होता है, ठीक, रेड और येलो बोन मैरो होता है। अब इसमें किसकी क्या कहानी भाई, देखो ये बोन है, ध्यान से समझो बोन को, ये लॉन्ग बोन एक है, लॉन्ग बोन का जो सैफ्ट पार्ट, ये क्या होता है, सैफ्ट, शैफ्ट पार्ट जो है इसको बोलते हैं डायाफाइसिस। क्या बोलते हैं, डायाफाइसिस। और जो कॉर्नर्स हैं इसको बोलते हैं इपीफाइसिस। ध्यान से समझो, बोन दो तरीके के हमने बताए थे, कौन से, कॉम्पैक्ट और कैंसलस। यहां पे समझ लो, आगे एक्सप्लेन कर देते हैं। अब देखो जो इपीफाइसिस होता है पार्ट, ये होता है स्पॉन्जी बोन। स्पॉन्जी बोन कौन सा, कैंसलस, मीन्स सेकंड टाइप का इपीफाइटिस। ये देखो ध्यान से, ये रेड बोन मैरो दिया, रेड बोन मैरो, और ये है येलो बोन मैरो, ठीक, ये है क्या आपका येलो बोन मैरो। अब देखो जो रेड बोन मैरो होता है वो क्या करता है, आपके ब्लड सेल्स को बनाने का काम करता है, ब्लड सेल्स का बनाने। और जो येलो बोन मैरो है वो क्या करता है, फैट फैट सेल्स को, मीन्स फैट को स्टोर करने का काम करता है, फैट स्टोरेज सेल्स की तरह। अब ध्यान से बात को समझो कि रेड बोन मैरो तो कम है और ब्लड की जरूरत ज़्यादा पड़ती है, और येलो बोन मैरो बहुत है, है ना। तो कायदे से तो उल्टा होना चाहिए। अगर लॉजिक की बात की जाए, लॉजिक समझो, मतलब किसी का एक्सीडेंट हो गया, एक आध लीटर धूप अगर मीन्स ब्लड गिर जाए तो क्या होगा भाई, उस कंडीशन में थोड़ा सा तो आपका रेड बोन मैरो कितनी सेल्स बना लेगा, राइट। तो देखो हीमोपोइसिस सिस्टम का काम होता है रेड बोन मैरो का, लेकिन इन इमरजेंसी कंडीशन क्या होता है भाई, है तो बोन मैरो वो भी भले येलो सही, वो क्या करता है, मांगता है उससे, भाई थोड़ी मदद कर दे मेरी, थोड़ा सा तुम भी ब्लड सेल्स बनवा दो। तो उन इमरजेंसी कंडीशन में जो येलो बोन मैरो होता है ये भी काम करता है किसका, हीमोपोइसिस का, ब्लड सेल्स बनाने का, ठीक। कब? इमरजेंसी कंडीशन में, हमेशा नहीं, ठीक। तो ये तो बात हो गई बात। और जो कवरिंग होती है उसको क्या बोलते हैं, पेरियोस्टियम। देखो ये है कवरिंग है, है ना, ऑस्टियम कवरिंग, ऑस्टियम। एपिफाइसिस क्या होती है, स्पॉन्जी होती है, यानी रेड बोन मैरो किधर होगा, स्पॉन्जी साइड होता है। कॉम्पैक्ट कौन सा होगा हमारा, डायाफाइसिस, ठीक। यहां पे बात क्लियर हो गई इतनी। और आर्टिकुलेटिंग कार्टिलेज देखो, कहीं पे भी जो कार्टिलेज की बात कर रहे थे हम, ये देखो ये लॉन्ग बोन में आपका हाइलिन कार्टिलेज होता है, ये देखो ये कार्टिलेज है जो दो बोन को एक दूसरे से क्या है, जुड़ने नहीं देता है, मतलब एक दूसरे से फ्रिक्शन नहीं होने देता है, ठीक है। तो एपिफाइसिस डायाफाइसिस क्लियर हो गया, red bone marrow and yellow bone marrow clear, ठीक। आगे बढ़ते भाई, अब ध्यान से देखो, बोन मैरो, बोन का छोटा सा टुकड़ा, सपोज करो जैसे बोन का ये छोटा सा टुकड़ा हमने कट किया, कट करके उसको हमने माइक्रोस्कोप से देखा कि भाई इसमें क्या दिखता क्या है, तो उसमें दिखेगा कि भाई एक लैकुना है, ठीक, लैकुना है, लैकुना के अंदर क्या है, एक ऑस्टियोसाइट, मतलब क्या है ऑस्टियोसाइट, क्या होता है ऑस्टियोसाइट, मतलब बोन की सेल। बोन प्रोटीन क्या बोलते हैं इसको, ओसिन प्रोटीन बोलते हैं, ठीक। कवरिंग को पेरियोस्टियम बोलते हैं। मैट्रिक्स के अंदर जो होता है कॉन्सेंट्रिक रिंग्स होती हैं, कॉन्सेंट्रिक रिंग्स होती हैं जिसको हम बोलते हैं क्या, लैमिली। ध्यान से लैमिली, ये लैमिली और कैनालिकुली बड़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, अभी आगे पता चलेगा, है ना। और जो ये सेंटर पे कॉन्सेंट्रिक रिंग होती हैं, इस पूरे उसको क्या बोलते हैं, हैवर्सियन कैनाल। ध्यान से देखो, अब देखो मैं दिखाता हूँ थोड़ा सा, ध्यान देना कर्सर की तरफ, इस तरह से करके ये रेड वाला, ये देखो ये ये क्या है, ये हमारी कॉन्सेंट्रिक लैमिली है, ठीक। और ये जो बीच का पार्ट है, बीच में देखो जो बोन निकला हुआ है, इसको बोलते हैं हैवर्सियन कैनाल। क्या बोलते हैं, हैवर्सियन कैनाल। उसी ये आउटर जो कवरिंग है ये क्या है, पेरियोस्टियम है। कॉन्सेंट्रिक रिंग्स कुछ ऐसे भी होती हैं, है ना भाई, ये सर्किल में है और ये क्या है, इस तरह से कवरिंग है, इनको क्या, इनको भी क्या बोलते हैं, लैमिली, ठीक। दूसरा ये जो छोटे छोटे से टुकड़े हैं जिसको बोलते हैं हम लैक्यूना, क्या है, लैक्यूना। और ये कैनालिकुली। लैमिली में देखो ध्यान से, ये लैमिली सर्किल में है और ये देखो एक हैवर्सियन कैनाल से दूसरे हैवर्सियन कैनाल के बीच में देखो वर्टिकल में भी है, इनको क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल लैमिली। दो उसके बीच में भी लैमिलीज है भाई, सर्किल में भी है, है दो सर्किल के बीच में एक जो बीच में है उनको क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल लैमिली। अब इसको देखो ध्यान से, इधर ध्यान से देखो, ये है लैकुना हमारा, ये क्या है? लैकुना। लैकुना के अंदर है ओस्टियोसाइट्स, ठीक। और ये है हमारी कैनालिकुली, ये कैनालिकुली, ये देखो, ये ये जो पाइप लाइक स्ट्रक्चर है, इसी से न्यूट्रिशन जाता है, इसी से ऑस्टियोसाइट तक न्यूट्रिशन जाता है। ध्यान से देखो, ये जो पाइप लाइक है, ये पाइप लाइक, ये क्या है? कैनालिकुली है, है ठीक। तो ये फिगर आगे बन गया। हम फंक्शन की बात करते हैं। देखो कॉम्पैक्ट बोन, देखो पीछे का जो समझ में आ गया वही चीज़ें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ध्यान से देखो। अच्छा, ये जो हैवर्सियन कैनाल का जो सिस्टम है, जिसमें Haversian canal, lamellae, canaliculi, lacuna, ये सब प्रेजेंट है, इसी को बोलते हैं हैवर्सियन कैनाल सिस्टम। क्लियर? एक दो बार देखना वीडियो, समझ में आ जाएगा। फिर कॉम्पैक्ट बोन पे आते हैं। बोन दो तरह की, कॉम्पैक्ट और कैंसलस हमने बात की थी। Compact bone it consist of large number of unit Haversian system. जो कॉम्पैक्ट बोन होते हैं, जो कॉम्पैक्ट बोन कहाँ पे था? डायाफाइसिस में। डायाफाइसिस मीन्स शाफ्ट का पार्ट, बीच का पार्ट है ना, सॉलिड पार्ट था, उसमें बहुत सारे हैवर्सियन कैनाल सिस्टम होते हैं। हैवर्सियन कैनाल सिस्टम कैसे? Longitudinal, contains food, lymph, capillary and nerves, जिसके अंदर क्या हाईली बोन क्या हाईली वेस्कुलर होता है, ठीक। ब्लड, लिम्फ, कैपिलरी, नर्व सब कुछ होंगे। Canal surrounded by concentric plate, जो कॉन्सेंट्रिक प्लेट्स हैं, जो लैमिली हैं, उनको ये कॉन्सेंट्रिक प्लेट्स को क्या, जो गोल गोल होती है उनको क्या बोलते हैं? लैमिली, ठीक। Between lamellae there is the space, space जो लैमिली के बीच में जो स्पेस होता है उसको बोलते हैं लैकुना। लैकुना में क्या होता है? Lymph, lymph bone and osteocyte, जो अभी हम बात कर रहे थे। ये देखो, ये है लैकुना हमारा, this is the lacuna, और ये बीच में जो सेल है ये कौन सी सेल है? ऑस्टियोसाइट, ठीक। और Haversian canal and lacuna are link between fine channel called canaliculi. ये जो लैकुना है हैवर्सियन कैनाल से जोड़ के जो इसको रखता है उसी को बोलते हैं canaliculi. Lymph carrying nourishment of flow the canaliculi. Lymph जो है को जो न्यूट्रि नरिशमेंट जो फ्लो करता है, नरिशमेंट जो पहुंचता है वहां तक, वो किसके थ्रू जाता है? कैनालिकुली, जो मैंने अभी पीछे पाइपलाइन दिखाई थी आपको, ठीक। Space between Haversian canal are called interstitial space. Haversian canal के बीच में जो मैंने बताया था ना, दो कॉन्सेंट्रिक जो लैमिलीज होती हैं उनके बीच में जो स्पेस होता है उसको क्या बोलते हैं? इंटरस्टिशियल लैमिली, ठीक। फिर कैंसलस बोन की बात करें, इपीफाइसिस, ऊपर का पोर्शन क्या था भाई, इधर का पोर्शन क्या था, ध्यान से बताओ भाई, इपीफाइसिस। इपीफाइसिस पोर्शन में क्या था? रेड बोन मैरो, है ना, इसी को हम बोलते हैं स्पॉन्जी बोन। क्या बोलते हैं? स्पॉन्जी बोन बोलते हैं, ठीक, स्पॉन्जी बोन बोलते हैं। और इसमें लैमिली कम होती हैं कंपेयर टू कॉम्पैक्ट बोन, ठीक। Red bone marrow is present in cancellous bone. तो ये बात हुई किसकी? बोन कौन सा? कॉम्पैक्ट और कैंसलस, ठीक। Thank you. इसी के साथ पूरा connective tissue हमने खत्म कर दिया है। कहीं कोई समस्या होती कमेंट बॉक्स में लिखना। अगले में हम मस्कुलर और न्यूरोमस्कुलर एक साथ खत्म कर देंगे नेक्स्ट।